Hello students, this is a book of Hindi Manthan class second. So let's start the video. First page is open. मैंने आपको यहाँ तक करा दिया था, ओके स्टूडेंट्स, बता दिया था, स्टोरी सुनाई थी आप सभी को। आई होप आई होप आप लोगों को अच्छी लगी हो मेरे द्वारा सुनाई गई स्टोरी को, ठीक है। आगे पढ़ते हैं। कुछ समय बीता, सूरज आकाश में चमकने लगा, यानी कि कुछ दिन बीत गए, ठीक है। सूरज आकाश में चमकने लगा, तभी लकड़हारा और उसके साथी जंगल में आ पहुँचे। कौन पहुँचा जंगल में? लकड़हारा और उसके साथी, ठीक है। अभी उन्होंने पहला कदम रखा ही था कि उन पर ऊँची लंबी बैलों बैलों से सुगंध भरे फूल बरसने लगे, ठीक है। यानी कि ऊँची लंबी बेलों से सुगंध भरे फूल बरसने लगे। किन पर बरसने लगे? उन लकड़हारों पर, ठीक है। आगे देखिए, आगे देखिए। एक साथी बोला, वाह देखो कितने सुंदर फूल हैं। ये देखो दिख रहे हैं ना, ये लकड़हारा है, लकड़हारे के साथी हैं। उन पर जो है फूल बरसने लगे अचानक से। तो ये लोग क्या बोल रहे हैं? वाह देखो कितने सुंदर फूल हैं। ओके स्टूडेंट्स, आगे देखिए। दूसरे ने कहा, हाँ लगता है ये हमारा ही स्वागत कर रहे हैं। यानी कि इनको लगा ये फूल जो हैं हमारा ही स्वागत कर रहे हैं। लकड़हारा जैसे ही अपनी चमकती कुल्हाड़ी से पेड़ पर प्रहार करने के लिए आगे बढ़ा। प्रहार मीन्स होता है किसी की ओर जो है आ, मारने के लिए आगे आना, ठीक है। प्रहार मीन्स ये होता है। ये देखिए लिखा हुआ है प्रहार मीन्स होता है वार करना। ओके स्टूडेंट्स, वही किसी को मारने के लिए आगे आना या फिर प्रहार करना या वार करना। ओके स्टूडेंट्स, करने के लिए आगे बढ़ा, तभी उन्हें शेर के गरजने की आवाज़ सुनाई दी, ठीक है। सब चौकन्ने होकर पीछे हट गए। अचानक आम व जामुन के पेड़ों से फल गिरने शुरू हो गए। सब चौंक गए। लकड़हारा बोला, सचमुच ये पेड़ हम पर बहुत मेहरबान है। फूलों के बाद अब फल दे दे देकर हमारे प्रति अपना प्यार बरसा रहे हैं, ठीक है। ये किनको लगा? लकड़हारे उनके साथी को। तीसरे साथी ने उत्तर दिया, सही कहते हो, ये पेड़ बहुत उपकारी हैं। उपकारी मीन्स होता है दूसरों की मदद करने वाला, ठीक है। यानी कि पेड़ जो हैं ये बहुत ही उपकारी हैं, जो हम पर उपकार कर रहे हैं, ठीक है। ये हमें भोजन, कपड़े सब कुछ देते हैं, अतः इन्हें नहीं काटना चाहिए, ठीक है। लकड़हारा उस फलदार वृक्ष को बड़े ध्यान से देख रहा था कि तभी एक चिड़िया फुर्र से उसके कान के पास होकर चींची करने लगी और तुरंत उसके हाथ पर शहद की बूंद गिरी। वह उसकी गंध और स्वाद से खुश होकर बोला, हम पेड़ नहीं काट सकते, इन पर अनेक परिंदों के घर हैं। सबने कुल्हाड़ी फेंक दी।
अब सब और खुशहाली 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 थी, यानी अब सब और खुशहाली थी। मधुमक्खियों ने ढेर सारा शहद टपकाया, मानो वे धन्यवाद करती हुई कह रही हो, लो या मधु। हम्म? अमित गोयल, ये इन्होंने कहानी लिखी है। ओके स्टूडेंट्स, ये जो है कुछ शब्द हैं और उनके अर्थ हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, अपनी नोटबुक में लिख लेना है और इनको याद कर लेना है। ओके स्टूडेंट्स, आगे देखिए, ये देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, नंदवन के जीव कहाँ इकट्ठे हुए? यानी नंदवन के जीव कहाँ इकट्ठे हुए? जंगल में, ठीक है। सॉरी स्टूडेंट्स, नंदवन के जीव कहाँ इकट्ठे हुए थे? नंदवन के जीव, सभी जीव जो हैं नदी किनारे इकट्ठे हो रहे थे। तो क्या लिखना है आपको? नंदवन के जीव कहाँ इकट्ठे हो रहे थे? नदी किनारे। क्या लिखना है आपको? नदी के किनारे। नंदवन के जीव कहाँ इकट्ठे हुए? नंदवन के जीव जो है नदी के किनारे इकट्ठे हुए। ओके स्टूडेंट्स, हाथी ने सबका आश्रय किसे बताया? पूछा गया है हाथी ने सबका आश्रय किसे बताया? हाथी ने सबका आश्रय वन को बताया, यानी कि वन ही हमारा आश्रय है। तो क्या लिखना है आपको यहाँ पर? वन लिखना है, मीन्स जंगल। Okay students, I hope you understand. सारे पेड़ किस बात से डरे हुए थे? ये आपको मैं होमवर्क में दे रही हूँ करने के लिए। आपको बस एक क्वेश्चन का आंसर हमको बताना है। आज के लिए इस, आज के लिए इतना ही, बाकी कल की वीडियो में। Thank you.